नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 को लेकर बहुत ही बड़ी खबर है। बेरोजगारों को मिली लाठियां, लाठियों के बाद हालत हुई गंभीर। फर्स्ट ग्रेड तिथि आज रात बढ़ सकती है। हक की लड़ाई में बेरोजगारों को मिली लाठियां। दोस्तों, इस वीडियो को इतना लाइक करो कि सरकार का ज़्यादा से ज़्यादा विरोध हो सके। दोस्तों, राजस्थान यूनिवर्सिटी में 18 दिन से धरना प्रदर्शन जारी है, तो राजस्थान यूनिवर्सिटी से आज धरना स्थगित कर दिया और साथ ही शहीद स्मारक पर यह धरना प्रदर्शन अब जारी है। वहां पर बेरोजगारों को पुलिस बल के साथ उठाने की कोशिश की और कई बेरोजगारों को लाठियां खानी पड़ी, कई बेरोजगारों की हालत गंभीर है। तो दोस्तों, किरोड़ी लाल मीणा का कहना है कि जब तक आयोग प्रेस नोट जारी नहीं करेगा तब तक आंदोलन है वो जारी रहेगा। तो बेरोजगारों को हक में मिली लाठियां। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। जी हाँ दोस्तों, विरोध को देखते हुए भारी पुलिस बल लगाया गया है। परीक्षा तिथि आगे बढ़ाने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों का धरना है जारी। स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा से जुड़ा है मामला। तो दोस्तों, एक गहलोत की छोटी सी बात के लिए धरना प्रदर्शन है वो ज़्यादा उग्र हो गया था। देख लेते हैं क्या बात है। भर्ती परीक्षा को लेकर बोले सीएम, समय पर परीक्षा होना जरूरी। हम समय पर परीक्षा करवाना चाहते हैं, लेकिन कुछ नौजवान बार बार परीक्षा स्थगित करवाना चाहते हैं, ऐसी स्थिति नहीं आनी चाहिए। तो दोस्तों, अशोक गहलोत का कहना है कि परीक्षा निश्चित समय पर की जाएगी। साथ ही बेरोजगारों का कहना है कि परीक्षा जुलाई 2020 में होनी चाहिए, साथ ही पदों की बढ़ोतरी भी होनी चाहिए। सरकार झुकने का नाम नहीं ले रही है। साथ ही बेरोजगार उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है। अगर एक दो दिन में हमारी मान्य नहीं मानी गई तो प्रदेश भर में बहुत बड़ा आंदोलन होगा, उसकी जिम्मेदारी राज्य सरकार की होगी। तो दोस्तों, ये तो थी व्याख्याता भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट जो आपके लिए जाना भी जरूरी था। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।